Lui ai donné l'argent, il m'a dit viens Bogota, c'est ça boulot. Un, deux, trois, c'est qui disent qui arrive. Il n'est pas sous, il n'est
छोड़े हैं बाकी सारे रास्ते आया हूँ तेरे पास आंखों में तेरा नाम।
ओके सो गाइज अभी आप लोग जिस वाली लिरिक वीडियो को प्रीव्यू पे देख रहे हो गाइज इस टाइप की जो एस्थेटिक वीडियो है ना इंस्टाग्राम के अंदर बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है इस टाइम पर एंड काफ़ी सारे लोग ना इसी वीडियो का पेज बनाकर अपने इंस्टाग्राम के अंदर बहुत ही अच्छे खासे फॉलोअर गेन कर लिया और उनकी इन सारी वीडियोस पर ना व्यूज भी बहुत तगड़ा आता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर ना गाइज मैं आपको इसी ट्रेंडिंग एस्थेटिक वीडियो की एडिटिंग सिखाने वाला हूँ और सेम टू सेम वीडियो को एडिट करना सिखाऊंगा। बस थोड़ी सी वीडियो लंबी है बट आप इस वीडियो को कंप्लीट ध्यान से देखना, सीख जाओगे सेम टू सेम वीडियो को एडिट करना। तो ज्यादा मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, डायरेक्ट हम चलते हैं अपने फोन के स्क्रीन पर और वहां पर चल के हम अपनी वीडियो एडिटिंग को सीखते हैं। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर जैसा कि देख सकते हो मैं आ चुका हूँ अपने फोन के स्क्रीन पर और सबसे पहले गाइस यहाँ पर ना आप लोगों को अपना अलाइट मोशन ओपन कर लेना है। जैसे यहाँ पर आप अपना अलाइट मोशन ओपन कर लेते हो, सबसे पहले यहाँ पर आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर, करना है और यहाँ पर nine is to sixteen ratio select करके यहाँ पर आपको क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे गाइज आप लोग इतना कर लेते हो, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। अभी सिंपल से आपको करना क्या है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया पर जाना है और मीडिया पर जाने के बाद गाइज यहाँ से आप उस वीडियो को ले लेना जिस वीडियो पे आप लोग यहाँ पर आ, अपने जिस ऑडियो पे आप यहाँ पर वीडियो को एडिट करना चाहते हो। अगर डायरेक्ट ऑडियो लेना चाहते हो तो ऑडियो पर जाके यहाँ से ऑडियो ले सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं किसी वीडियो से ऑडियो लेना चाहूँगा तो यहाँ पर देखो यही वाली वीडियो आप लोगों ने प्रीव्यू पे देखा होगा, तो ये वीडियो को मैं ले लिया हूँ और इसी का ऑडियो मैं यहाँ पर एक्सट्रैक्ट करूँगा। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए वीडियो पे क्लिक करूँगा, सबसे ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करूँगा, एक्सट्रैक्ट ऑडियो करके यहाँ से वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगा, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है तो अभी आपका सबसे पहला काम क्या होगा गाइस, आप लोगों को ना यहाँ पर आपको बीट लगाना होगा, ठीक है। तो आप लोग अगर अदर सॉन्ग पर वीडियो बना रहे हो ना तो आप अपने म्यूजिक को प्ले करके सुन के आप बीट लगा सकते हो, कहाँ कहाँ से आपका लिरिक्स बोल रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि यहाँ पर मैं वीडियो रिकॉर्ड करने से पहले ही यहाँ पर मैंने बीट लिख लिया है, कितने कितने सेकंड पे मेरा बीट है। पहला बीट तीन सेकंड पे, दूसरा बीट छः सेकंड पे है, तीसरा बीट है मेरा राइट नौ सेकंड पे एंड चौथा बीट है मेरा राइट बारह सेकंड पे, तो मैं बारह सेकंड पे भी एक बीट लगा लेता हूँ। अगला जो है वो है मेरा पंद्रह सेकंड पे, तो पंद्रह सेकंड पे भी एक बीट लगा लेते हैं। अगला जो है वो है मेरा अठारह पंद्रह पे, तो कुछ इस टाइप से अठारह पंद्रह पे भी एक लगा लूँगा। और अगला है इक्कीस पंद्रह पे, ठीक है, तो इसको भी मैं एक लगा लूँगा। और भी बहुत ज़्यादा लंबा सॉन्ग है तो यहाँ पर अभी हम नहीं लगाते फिलहाल के लिए, इधर की हम बाकी एडिटिंग देखते हैं, ठीक है। बाकी क्या ही करना होगा, फोटो ही तो ऐड करना है, बाकी मैं बता दूंगा कैसे करना है, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है ना, यहाँ पर बीट लगा लेते हो। अभी सबसे पहले आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और एक शेप सेलेक्ट कर लेना है। शेप सेलेक्ट करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इसको फिल कंपोजिशन एरिया करके इसकी जो लेंथ है ना, जहाँ तक आपका ऑडियो है वहाँ तक रख देना। अब इसका जो कलर है, कलर पे जाना है यहाँ पर कलर एंड फिल पे, और इसका कलर ब्लैक कर देना, ठीक है।
सो, जैसे इतना हो जाता है अभी आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है टेक्स्ट पर जाना है और स्टार्टिंग में जो भी आप लिखना चाहते हो ठीक है? तो यहाँ पर स्टार्टिंग में this is for you my love ठीक है? तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ this is for you my love ठीक है? कुछ इस टाइप से मैं लिख लूँगा इसको मैं सेंटर में करूँगा कुछ इस टाइप से यहाँ पे क्लिक करके। रोबोटो रेगुलर पे जाके यहाँ पर जो मैं फॉन्ट यूज़ करना हूँ जस्पिन सेंस सेमी बोल्ड ठीक है? तो ये वाला फॉन्ट मैं आपको अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद जाके टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना, ठीक है? अभी सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर कलर पे जाना है और यहाँ पे व्हाइट कलर सेलेक्ट करके इसको ओके करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना है और इसको ना सेंटर में लेके आना है। तो देखो ये हमारा सेंटर मिल गया, यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर जूम में जाके ना इसका हम, इसको हम थोड़ा सा कम कर देते हैं, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पर हम भूल गए हैं, यहाँ पर ना आपको लव के आगे थ्री डॉट लगा देना होगा, ठीक है। अब इसको आप यहाँ से सेंटर में कर देना, सेंटर में है और इसको देख लेना कितना छोटा आप रखना चाहते हो, ठीक है। तो मैं कुछ इतना कर देता हूँ, सही लग रहा है। इसकी लेंथ मैं कहाँ तक रखूँगा, फर्स्ट बीट तक। अब फिर से स्टार्टिंग में आऊँगा, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करूँगा, टेक्स्ट पर जाऊँगा और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इमोजी सेलेक्ट कर लेंगे। तो कुछ इस टाइप से इमोजी ले लिया हूँ, सेंटर में करूँगा, रोबोटो रेगुलर पे जाके आई ओ एस ये वाला फॉन्ट सेलेक्ट करेंगे और कलर एंड फिल पर जाके इसका कलर हम क्या करेंगे, ट्रांसपेरेंट करके इसको हम थोड़ा सा क्या करेंगे, इसकी साइज जो है थोड़ा सा छोटा करेंगे और इसको भी हम सेंटर में मिला के गाइज यहाँ पर हम इसको रख देंगे, ठीक है, कुछ इस टाइप से। तो देखो कुछ ऐसा बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है। सो इतना करने के बाद इन दोनों को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर ग्रुप में बोले तो एक मर्ज कर देना है, ग्रुप में कन्वर्ट कर देना। अभी सिंपल से इस पर क्लिक करना, इफेक्ट पर जाना, ऐड इफेक्ट पर जाना और यहाँ पे सर्च पे जाना और यहाँ पर लिखना फेड, फेड इन आउट आएगा। इस पर क्लिक करके स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक करना और इनकी जो यहाँ पर वैल्यू है थर्टी, जीरो पॉइंट थर्टी और आउट की भी जो वैल्यू है जीरो पॉइंट थर्टी रख देना, ठीक है। तो देखो कुछ ऐसा बन जाएगा यहाँ पर, ये देख सकते हो, ठीक है। अब आपको आगे का काम करना है, यहाँ पर हमारा मेन है, यहाँ पर गाइज आप लोग ध्यान देना। सबसे पहले आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया पर जाना है और जो जो आपका फोटो है यहाँ पे, ठीक है, जितना भी आपका फोटो है उन सारे फोटो को सेट करना अपने बीट में ऐड कर करके, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मैं कर रहा हूँ, आप भी इसी तरीके से करना है यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि देख सकते हो इसको भी मैं सेंटर में कर देता हूँ, बोले तो अपने बीट में सेट कर देता हूँ और ये वाला फोटो भी मैं यहाँ पर इसको सेट कर देता हूँ, ठीक है। बस फिलहाल के लिए मैं तीन ही करता हूँ, बाकी का यार यहाँ पर मैं कट कर देता हूँ, ठीक है। आपका जितना लंबा ऑडियो होगा बस सेम तरीके से आपको क्या करना है, इमेज ऐड करते जाना है, ठीक है। सो जैसे यहाँ पर आप इमेज अपना ऐड कर लेते हो, अभी आपको सबसे फर्स्ट वाले इमेज पे क्लिक करना है और यहाँ पर इफेक्ट पर आना है। इफेक्ट पर आने के बाद ऐड इफेक्ट पर जाना, सर्च पे जाना और सर्च पे जाने के बाद गाइज यहाँ पर आप लोग सर्च करना स्केल असिस्ट, ठीक है। तो स्केल एस सी लिखोगे तो थर्ड नंबर में आ जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो स्केल असिस्ट करके, ठीक है। इस पर क्लिक करना, स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना और यहाँ पे एक की लगा देना। की लगाने के बाद इस, इस की को पकड़ के ना स्टार्टिंग में यहाँ पे रख देना, ठीक है। और यहाँ पर क्या करना, थोड़ा आगे आना और यहाँ पे भी एक की लगाना और एक्स वाई पे आना और इसका जो यहाँ पर वैल्यू है इसको आप यहाँ पे क्लिक करना और इसको रख देना एक सौ अठारह पॉइंट ज़ीरो, ठीक है। तो 118 कर देते हैं हम इसको, अठारह पॉइंट।
ज़ीरो, ओके कर देंगे, ठीक है। ओके करने के बाद बाद अब बस कुछ नहीं छेड़ना, अब इसको पकड़ के आप लोगों को क्या करना है, इसको यहाँ पर कर देना है, ठीक है। इतना करने के बाद देखो आपके इमेज में कुछ इस टाइप से जूम एनिमेशन लग जाएगा, ठीक है। सो इतना करने के बाद फिर से इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर जाना है, एड इफेक्ट पर जाना है और सर्च पे जाके यहाँ पर फेड सर्च करना, फिर से फेड इन आउट आएगा, सेलेक्ट करके स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना और वैल्यू इतनी रखनी है zero point thirty percent, zero point thirty percent, ठीक है। इतना करने के बाद देखो कुछ ऐसा बन जाएगा। अब इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट करना है और जितने भी आगे आपके इमेजेस हैं ना उन सारे में जाना, इफेक्ट वाले ऑप्शन पे थ्री डॉट पे क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट करना और इसमें भी जाना और, और भी जितने भी आगे आपके फोटो होंगे ना सब में ये इफेक्ट को पेस्ट कर देना, ठीक है। तो ये इफेक्ट आपका ऐड हो जाएगा, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है गाइज, अब आपको यहाँ पर अपने बीट पे आ जाना है यहाँ पे, ठीक है। अब इस पर क्लिक करना है प्लस वाले आइकन पर और यहाँ पर एक ये वाला शेप सेलेक्ट कर लेना है। शेप सेलेक्ट करने के बाद एडिट शेप पर जाना और एडिट शेप पर एक्स की जो साइज़ है यहाँ पर आपको रख देना है यहाँ पर 575, ठीक है। तो 575 कर देना। वाई की जो वैल्यू है यहाँ पर रख देना 550, ओके कर देना। इसकी जो लेंथ है आप जहाँ तक आपका ऑडियो है वहाँ तक रख देना, ठीक है। अब इतना करने के बाद गाइज अब आपको इन जहाँ से आपका इमेज है उसके ऊपर जितने भी लेयर्स हैं इनको सारे को सा, सारे को सेलेक्ट कर लेना है और जो अभी आप लोगों ने शेप लिया था इसको भी सेलेक्ट करना है और बीच में यहाँ पर आपको ग्रुप का एक ऑप्शन मिलेगा। अरे यार ये नीचे क्यों हो रहा, यहाँ पर ग्रुप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। तो देखो ये आपके एक बॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा अगर आपका इमेज ऊपर नीचे हो जाता है इस पर क्लिक करना है, एडिट ग्रुप पर जाना और आप यहाँ से अपने इमेज को थोड़ा सा मूव एंड ट्रांसफॉर्म पर जाके अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। तो मेरे को सही लग रहा है तो मैं डायरेक्ट बैक कर देता हूँ, ठीक है। सो जैसे इतना हो जाता है अब आपको अपना लिरिक्स लिखना है। तो लिरिक्स कैसे लिखना है, सिंपल से आपको बीट पे आना है और प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके टेक्स्ट पर जाना है और अभी वो वाला इफेक्ट भी हम डालेंगे, फ्लिकर वाला, कैसे डालना है वो भी मैं बताऊंगा, सेम टू सेम एडिट करके यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखना। हाँ, तो अभी हम सबसे पहले अपना लिरिक्स लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहा है मैंने छोड़े छोड़े हैं बाकी सारे रास्ते, ऐसे करके, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ छोड़े हैं, ठीक है, अ, ऐसे करके, ठीक है। जो भी मेरा लिरिक्स है, आपका जो भी लिरिक्स होगा गाइज आप अपना लिख लेना, ठीक है। यहाँ पर जो मेरा लिरिक्स है वो मैं लिख लेता हूँ, ठीक है, रास्ते, ठीक है। अभी आपको क्या करना है ना, थोड़ा सा लास्ट में ना कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे आना है और ऐसे थोड़ा सा कर देना है, ठीक है। थोड़ा इससे क्या होता है, एस्थेटिक टाइप दिखता है थोड़ा हमारा लिरिक्स। अभी इसको सेंटर में करना है, यहाँ पे क्लिक करके रोबोटो रेगुलर पे जाके Justin sans semi bold select करना है और यहाँ से आपको क्या करना है, कलर पे जाके यहाँ पे व्हाइट कलर सेलेक्ट करना है, थोड़ा सा आगे आना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना और इसको यहाँ पे ऊपर की तरफ ले जाना, ठीक है। अब सेंटर देख लेना यहाँ से, तो मेरा ये बीच सेंटर यही है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर जूम पे जाके इसकी साइज छोटा करूंगा। देखो थोड़ा सा इसको ज़्यादा ही छोटा रखना, छोटा ज़्यादा रखोगे तब थोड़ा ज़्यादा एस्थेटिक लगेगा देखने में, ठीक है। तो देखो अभी कितना बढ़िया लग रहा है, इसको हम बीट तक रख देते हैं। देखो कितना बढ़िया लग रहा है हमारा लिरिक्स, ठीक है। सो अभी आपको क्या करना है ना, इस पर भी क्लिक करना है या फिर डायरेक्ट क्या करना है, इफेक्ट, अरे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पे जाना, इफेक्ट पर जाना, ऐड इफेक्ट पर जाना और फिर से यहाँ पर क्या करना, फेड सर्च करना, ठीक है। फेड इन आउट आएगा, इस पर क्लिक करके स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना और इन का जो वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट थर्टी, आउट का जो वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट थर्टी, ठीक है। तो देखो कुछ ऐसा बन जाएगा। अब सेम तरीके से इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करके कॉपी लेयर करना है, बीट पे आना है, पेस्ट लेयर कर देना है और लेंथ देख लेना जहाँ तक है, बाकी खींच लेना अगर कम पड़े तो। और बस यहाँ पे जाना है, एडिट टेक्स्ट पर जाना है और यहाँ से आपका जो आगे का लिरिक्स है इसको पूरा कट करना है और आगे का जो लिरिक्स है आपको वो अपना टैप करना है, ठीक है। तो मैं आगे का अपना लिरिक्स टैप कर लेता हूँ, तो आप भी कुछ इस तरीके से आगे भी अपना इसी तरीके से लिरिक्स टैप कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ और यहाँ पे ऐसे आपको डिज़ाइन रहने देना है, ठीक है। थोड़ा ज़्यादा बढ़िया एस्थेटिक सा लगता है, देखो कितना बढ़िया लग रहा है। अभी मैं सबसे पहले इसका साउंड कम करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देखो कैसे हमारा यहाँ पर एनिमेशन, अभी फाइनल एडिट नहीं हुआ है, यहाँ पर देखो अभी कुछ इतना हुआ है, ठीक है। सेम तरीके से इस पर क्लिक करना है, फिर से कॉपी लेयर पे जाना है और सेम तरीके से पेस्ट कर देना है और बाकी आगे भी सेम तरीके से एडिट टेक्स्ट पे जाके आप अपना लिरिक्स लिख सकते हो, ठीक है। तो अगर आज मेरी थोड़ी सी वॉइस अलग आ रही होगी तो यार मेरे को कोल्ड हो रखा है, इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो अगर वॉइस में थोड़ा ऊपर नीचे हो तो माफ़ करना है, ठीक है। हाँ, तो जैसे इतना हो जाता है, अब आपको क्या करना है, इन सबको सेलेक्ट करना है, इन सबको यहाँ से डायरेक्ट यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। नीचे वाला लेयर छोड़ के, सॉन्ग को और नीचे वाला शेप छोड़ के ऊपर जितने भी हैं सबको सेलेक्ट करके यहाँ पर ग्रुप में कन्वर्ट कर देना है। तो कुछ ऐसा हो जाएगा एक ग्रुप में। सो अभी आपको आगे वाले बीट पे आना है, क्योंकि यहाँ पर तो हमारा ब्लैक स्क्रीन वाला लिरिक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया लगता है ये लिरिक्स, तो आप अपना बढ़िया से सेट कर लेना, ठीक है। यहाँ पर सेंटर में कर लेना, मेरा सेंटर से थोड़ा आउट हो गया है। हाँ, तो आगे वाले बीट पे आना, जहाँ से आपका फोटो स्टार्ट होता है यहाँ पे आना और अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है प्लस वाले आइकन पे, एक शेप सेलेक्ट कर लेना है। शेप सेलेक्ट करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया करना और इसका कलर जो है यहाँ पे आप ब्लैक कलर कर देना। इसकी लेंथ कहाँ तक रखना है, जहाँ तक आपकी वीडियो है, ठीक है। सो इतना करने के बाद अभी इस इसी लेयर पे आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर जाना है, ऐड इफेक्ट पर जाना है और यहाँ पे सर्च पे जाके यहाँ पर गाइज आपको सर्च करना है फ्लिकर, ठीक है। तो फ्लिकर लिखोगे तो यहाँ पर आ जाएगा फ्लिकर स्टार, इस पर क्लिक करना, स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक करना। फ्रीक्वेंसी जो है गाइज इसकी आप आठ कर देना, ठीक है। तो कुछ इस टाइप से बढ़ा के मैं कर देता हूँ, इसको आठ कर देता हूँ, ज़्यादा नहीं रखूँगा। तो कुछ इस टाइप से हम इसको आठ परसेंट कर देंगे, कुछ इस तरीके से, ठीक है। राइट आठ परसेंट, ये कुछ इतना, ठीक है। अब जो इसकी स्ट्रेंथ है ना, स्ट्रेंथ को आप रख देना zero point twenty five percent, तो यहाँ से हम कर देते हैं ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव ऐसे, हाँ सही है, ठीक है। तो अगर अभी हम देखें तो कुछ ऐसा बन जाएगा, यहाँ पर देखते हैं एक बार प्ले करके, तो देखो कुछ ये कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, ठीक है। तो इफेक्ट पर आते हैं और स्ट्रेंथ जो है ना गाइज इसको हम रखेंगे, इसको थोड़ा कम करते हैं, ठीक है, कुछ इस टाइप से ज़ीरो पॉइंट फाइव करना था इसको हम, तो एक बार और यहाँ से प्ले करके देख लेंगे।
ये इतना इतना, ये सही है, ये ठीक है, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव रखेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ से अगर मैं प्ले करके दिखाऊं तो देखो कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है। ये भी कुछ ज़्यादा ही हो गया गाइस, फिर से हम इफेक्ट पर जाते हैं और यहाँ से देख लेना, आप अपने मुताबिक कर लेना, ठीक है। तो इसको हम कुछ इस तरीके से कर देते हैं, ठीक है। तो हल्का हल्का चाहिए हमको ना, तो इसको हम रखेंगे राइट, एक सेकंड कर देना, एक सेकंड में, हाँ एक सेकंड कर देना, राइट एक सेकंड, ठीक है। तो अब देखो कुछ ऐसा आपका जो वीडियो है वो बन के रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से गाइज आगे भी सेम सेम आपको कुछ नहीं करना है, फोटो ऐड करना है, बाकी समझ गए होगे, मैंने बता दिया। जितना भी लंबा आपका सॉन्ग हो बस इसी तरीके से करना है और लास्ट में बस आपको ये वाला फ्लिकर इफेक्ट ऐड कर देना है, ठीक है। बाकी इसी तरीके से आप लोग कुछ इस टाइप की वीडियो को एडिट कर सकते हो। होप सो गाइज आप लोग सीख गए होंगे इस टाइप की वीडियो को एडिट करना। अगर अभी भी आपको इस वीडियो को एडिट करने में कोई भी दिक्कत या कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप मेरे को कॉमेंट करके बिंदास बताना, आपके कॉमेंट के रिप्लाई मैं आपको ज़रूर से करूँगा। अब जैसे ही आपकी एडिटिंग वगैरह कंप्लीट हो जाती है, बैक करना एक बार और यहाँ पर इस एरो पे क्लिक करना, एक्सपोर्ट पे क्लिक करना और आपकी जो वीडियो है वो आपकी गैलरी के अंदर सेव होना स्टार्ट हो जाएगी। तो वीडियो कैसी लगी मेरे को कमेंट करके ज़रूर से बताना, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। बाकी गाइज हम मिलते हैं किसी ऐसी कमाल की इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गाइज जय हिंद, वंदे मातरम।